सफ़ेद सोना कही जाने वाली कपास फसल की कीमतों में तेजी आने से इन दिनों किसानों के चेहरे खिले हुए हैं। इन दिनों ओपन मार्केट व मंडियों में कपास न्यूनतम समर्थन मूल्य से लगभग दोगुने भाव में बिक रही है और इसकी वजह से किसानों को खासा लाभ हुआ है। इस बार मानसून के दौरान हुई अच्छी बरसात के बाद कपास और बाजरा की बम्पर पैदावार हुई है। इन दिनों कपास की पहली चुगाई मंडियों व आड़तियों तक पहुँच चुकी है। जहाँ कपास का न्यूनतम समर्थन मूल्य छह हजार अस्सी रुपये है, वहीं खुले बाजार में कपास दस हजार पाँच सौ से ग्यारह हजार रुपये प्रति क्विंटल पर बिक रही है। हरियाणा की भिवानी अनाज मंडी में भी आड़तियों के हाथों अच्छा भाव किसानों को बाजरे और कपास का मिल रहा है। भिवानी अनाज मंडी में आड़तियों का कहना है कि ओपन मार्केट में अब की बार पिछले साल के मुकाबले अच्छे भाव किसानों को मिले हैं। न्यूनतम समर्थन मूल्य छह हजार अस्सी के मुकाबले ग्यारह हजार रुपये तक नरमा कपास का भाव दिखा है। भाव अधिक होने के कारण इंटरनेशनल मार्केट में कपास की अधिक मांग है और अच्छी बरसात के कारण उत्तम क्वालिटी की कपास की भी पैदावार देखने को मिली है। किसानों का कहना है कि उन्हें अब की बार अपनी फसल के अच्छे दाम मिले हैं, जिससे उन्हें काफी लाभ हुआ है। यदि इसी प्रकार भाव मिलते रहे तो वे अगले साल भी कपास की पैदावार करेंगे। किसानों का ये भी कहना था कि कपास उत्पादन में लागत बढ़ने और कपास चुगाई की मजदूरी बढ़ने के कारण कपास उत्पादन की लागत भी इस बार बढ़ी है, परंतु न्यूनतम समर्थन मूल्य से दोगुने भाव मिलने के बाद अब वे अच्छा लाभ कमा पा रहे हैं और ऐसे में वे संतुष्ट हैं। Bureau report, market times TV.